तो कहानी की शुरुआत में हमें नाटो हथियार सेंटर को दिखाया जाता है। यहाँ पर हमें मैकेलिंग नाम के एक इंसान को दिखाया जाता है जो जंगी हथियार बनाने का काम करता है। हाल ही में इसने सरकार के संपर्क में रह करके कुछ ऐसे हथियार को बनाया है जिन्हें जंग में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस हथियार को बनाने के लिए नैनोमाइट्स का इस्तेमाल किया गया है और ये नैनोमाइट इतना ज्यादा खतरनाक है कि किसी भी चीज को कुछ ही सेकंडों में खत्म कर सकती है, चाहे वो कोई सामान हो या फिर किसी का देश। हालांकि अगर हम किल स्विच को दबा देते हैं तो जितने भी नैनोमाइट्स हैं वो रुक जाएंगे, जिसकी वजह से तबाही को रोका जा सकता है। मैंने अपने हथियार को बना करके तैयार कर लिया है, कल वो हमारे लैब से मेन ऑफिस जाने के लिए रवाना हो जाएगा। अब इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि उन सभी हथियार को एक सूटकेस में रखा गया है और ड्यूक नाम का एक सोल्जर अपनी टीम और फुल सिक्योरिटी के साथ इस हथियार को मेन ऑफिस तक पहुंचाने वाला है। ड्यूक अपने दोस्त रिप कोड के साथ मिल करके इस मिशन को पूरा करने वाला है। अगले दिन सुबह हो जाने के बाद जब मेन ऑफिस जाने की बारी आती है तो इन्हें फुल सिक्योरिटी दे दिया जाता है ताकि ये लोग सही सलामत उस सूटकेस को मेन ऑफिस तक पहुंचा सके। लेकिन तभी यहाँ पर एक अजीब सा एरोप्लेन उड़ करके आता है जो सिक्योरिटी हेलीकॉप्टर पर हमला कर देता है। दरअसल ये सभी लोग दुश्मन थे जो जंगी हथियार को चुराने के लिए आए थे। अब यहाँ पर दुश्मन आने के बाद सभी हेलीकॉप्टर को शूट करके उन्हें नीचे गिरा देते हैं और चारों तरफ तबाही मचाने लगते हैं ताकि ये लोग आसानी से जंगी हथियार को हासिल कर सकें। अब नीचे जो सोल्जर थे वो भी सतर्क हो जाते हैं और इनके ऊपर लगातार फायरिंग करते हैं। इसके बाद जो दुश्मन का एरोप्लेन था वो नीचे लैंड हो जाता है और उसमें से बहुत सारे दुश्मन बाहर आते हैं। उसमें एक एना नाम की लड़की थी जो सबको लीड कर रही थी। नीचे आने के बाद सोल्जर और एना के द्वारा लाए हुए रोबोट के बीच में फाइट होती है। इस लड़ाई के बीच में बहुत सारे सैनिक और रोबोट घायल हो जाते हैं। चोट लगने की वजह से ड्यूक का दोस्त रिपकोट घायल हो जाता है, जिसके बाद ड्यूक उसे उठा करके साइड में लेके जा रहा था ताकि वो सही सलामत बच सके। अब इसी बात का फायदा उठा करके एना जा करके सूटकेस को हासिल कर लेती है, लेकिन जब इसके बारे में ड्यूक को मालूम चलता है तो वो एना के पीछे भागने लगता है। हालांकि वो एना को पहचान लेता है, लेकिन एना उसे नहीं पहचानती है और उसके ऊपर हमला कर देती है। अब यहाँ पर हमें एक अलग यूनिट को दिखाया जाता है, वो भी एरोप्लेन से आती है, लेकिन वो बचाव दल की तरफ से है और नीचे आने के बाद एना के सभी सोल्जर को मारने लगती है। इसी बीच एना के हाथ से सूटकेस काफी दूर जाकर के गिरता है और जब एना सूटकेस को लेने के लिए जाती है तो बचाव दल का टीम एना के ऊपर लगातार फायरिंग करने लगता है। अब इस तरीके से एना सूटकेस को हासिल नहीं कर पाती है और उसे यहाँ से भागना पड़ जाता है। अब जो बचाव दल की टीम थी वो ड्यूक के सामने आती है और कहती है कि हम टीम अल्फा से आए हैं और हम उस सूटकेस को यहाँ पर लेने के लिए आए हैं। इसके बाद होलोग्राम के थ्रू कर्नल होक ड्यूक के सामने आते हैं। वो ड्यूक से कहते हैं कि आज मेरी टीम अल्फा ने तुम्हें और तुम्हारे इस जंगी हथियार को बचा लिया है और अब मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी टीम के साथ उस जंगी हथियार को लेकर के फौरन मेरे पास आओ, क्योंकि वो जंगी हथियार सुरक्षित नहीं है, दुश्मन कभी भी दोबारा आ सकते हैं। अब इसके बाद ड्यूक और उसका दोस्त दोनों अल्फा टीम के साथ शामिल हो जाते हैं।
और ये लोग उनके साथ रेगिस्तान के एक ऐसी जगह पर जाते हैं जहाँ के बारे में किसी को भी नहीं मालूम है। दरअसल ये लोग यहाँ पर रह करके सीक्रेट मिशन को अंजाम देते हैं। तभी होलोग्राम के थ्रू मैकेलिंग आता है और वो कर्नल होक से कहता है कि आपकी टीम की वजह से आज मेरा जंगी हथियार सुरक्षित है, वरना आज मेरी दस साल की मेहनत दुश्मन उठा ले जाते। इसके बाद मैकेलिंग कहता है कि मैं उस जंगी हथियार को देखना चाहता हूँ कि वो सुरक्षित है कि नहीं। इसके बाद टीम अल्फा का एक मेंबर उस जंगी हथियार को दिखाता है। हथियार बिल्कुल सुरक्षित था। यह देखने के बाद मैकेलिंग यहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम फिर से मैकेलिन को देखते हैं जो एना से बात कर रहा था और उसे बहुत डांट रहा था। वो एना से कह रहा था कि तुम और तुम्हारी टीम एक सूटकेस को नहीं ला सकती है। अब यहाँ पर हमें मालूम चलता है कि मैकेलिंग उस हथियार को जंग के लिए सरकार के लिए बनाया है, लेकिन वो उन हथियारों को गलत तरीके से हासिल करना चाहता है ताकि इसके बारे में सरकार को ना पता चले, क्योंकि वो उन हथियारों को दुनिया पर इस्तेमाल करना चाहता है और दुनिया को कमजोर करना चाहता है। उन जंगी हथियार को देखने के बहाने से मैकेलिन उसमें एक ट्रैकर फिक्स कर देता है, जिसकी वजह से उस जंगी हथियार की लोकेशन इन लोगों को मालूम चल जाता है। और फिर एना कहती है कि इस बार मैं वो सूटकेस जरूर लेकर के आऊंगी, लेकिन मेरी आधी से ज्यादा टीम खत्म हो गई है, इसलिए मुझे और लोगों की जरूरत है। इसके बाद मैकेलिन टीम इकट्ठा करने के लिए अपने डॉक्टर रेक्स के पास जाता है। उसका ये डॉक्टर इंसानों के ऊपर एक्सपेरिमेंट करता है और आम इंसानों को एक ऐसा कमांडो बना देता है जो कभी न मर सके। वो इंसानों के शरीर के अंदर ढेर सारे नैनोमाइट को डाल देता है। अब इस नैनोमाइट से होता यह है कि अगर कोई भी चीज अंदर जाती है तो नैनोमाइट्स उस चीज से लड़ती है और इंसान को मरने नहीं देती है। जैसे कि ब्लैक वाइपर सांप का जहर जब इस इंसान के अंदर डाला जाता है तो उसके अंदर जो नैनोमाइट एक्टिव है वो उन जहर से लड़ती हैं और लड़ने के बाद उन जहर को बाहर निकाल देती हैं। मैंने बीस ऐसे लोगों को तैयार किया है जिन्हें डर बिल्कुल भी नहीं लगता है। अब इन टीम्स को एना के साथ भेजा जाता है उस सूटकेस को लाने के लिए। दूसरी तरफ हम टीम अल्फा को देखते हैं, उन्होंने एना के फोटो को क्लिक कर लिया था और अब उसके फोटो के द्वारा अपने डाटाबेस में चेक कर रहे थे कि आखिर वो क्या करती है, कहाँ रहती है। तभी ड्यूक कर्नल होक से कहता है कि मैं एना को अच्छे से जानता हूँ, मैंने उसके साथ चार साल डेट किया है। यह बताने के बाद वो होक को तस्वीर भी दिखाता है। दरअसल आज से चार साल पहले एना और ड्यूक एक साथ थे, लेकिन किसी वजह से अब वो बुरे लोगों के साथ जुड़ चुकी है। यहाँ पर हमें डेनियल को दिखाया जाता है जो इस समय एना के साथ शादी कर चुका है और ये दोनों फिलहाल एक साथ रहते हैं, लेकिन एना का एक मकसद है, इसलिए वो डेनियल के साथ रहती है। डेनियल के चले जाने के बाद एना एक रिंग को देखती है और वो ड्यूक को याद करने लगती है। अब यहाँ पर कहानी चार साल पहले शिफ्ट होती है जब वो ड्यूक के साथ एक पार्टी एंजॉय कर रही थी और जंग में जाने से पहले ड्यूक एना को शादी के लिए प्रपोज कर देता है और एना भी उसके साथ शादी करने के लिए तैयार हो जाती है। और तभी एना कहती है कि तुम्हें मेरे भाई की जिंदगी भर हिफाजत करनी होगी।
दरअसल एना का भाई जंग में ड्यूक के साथ लड़ने के लिए जा रहा था और ड्यूक के साथ उसका खास दोस्त रिपकोड भी था। ड्यूक कहता है कि मैं तुम्हारे भाई की हिफाजत जरूर करूंगा। अब इसके बाद कहानी प्रेजेंट में शिफ्ट होती है और हम रिपकोड और ड्यूक को देखते हैं जिन्हें टीम अल्फा में ले लिया गया था और टीम अल्फा में आने के बाद इन्हें लगातार ट्रेनिंग दिया जाने लगता है ताकि ये लोग दुश्मनों से लड़ सकें। काफी समय के प्रैक्टिस के बाद इनका ट्रेनिंग पूरा हो जाता है और फिर कर्नल होक इन दोनों को अपनी टीम में शामिल कर लेते हैं। एक दिन रात का समय था और सिक्योरिटी गार्ड को महसूस हो रहा था कि रेगिस्तान में कुछ हलचल हो रही है और जब ये लोग उस चीज को चेक करते हैं तब तक यहाँ पर एना अपनी टीम के साथ पहुंच चुकी थी। एना को इन लोगों की लोकेशन पहले ही मालूम चल चुका था और वो अपनी टीम के साथ अंदर आने के बाद कर्नल होक से मिलने के लिए जाती है। एना की टीम कर्नल को अपने कदमों में झुका देती है और इसके बाद एना होक का इस्तेमाल करके उसके सिक्योरिटी लॉक को खोल देती है जिसके अंदर वो सूटकेस रखा गया था। सूटकेस को लेने के बाद एना और उसकी टीम यहाँ से जाने लगती है। इसके बाद कर्नल होक इमरजेंसी अलार्म को बजा करके अपने टीम अल्फा को इसके बारे में बता देता है। टीम अल्फा तैयार होकर के इनसे लड़ने के लिए आती है और इसके बाद इन लोगों के बीच में काफी समय तक फाइट होती है। ड्यूक एना के पास आकर के उसे रोक लेता है। ड्यूक कहता है कि अगर तुम यहाँ से भागने की कोशिश करोगे तो मैं शूट कर दूंगा। तभी एना का एक फाइटर स्टॉर्म ड्यूक के ऊपर हमला कर देता है और इसके बाद एना सूट को लेकर के यहाँ से भागने लगती है। एना के बीच में जो कोई भी आ रहा था वो उसे मार दे रही थी, उससे कोई भी नहीं जीत पा रहा था। इस तरीके से टीम अल्फा का बहुत धुलाई होती है और आखिरी में एना अपने दोस्त स्टॉर्म के साथ सूटकेस को लेकर के यहाँ से निकल जाती है। अब टीम अल्फा के लिए ये बहुत बड़ी हार थी। दुश्मनों से हारने के बाद टीम अल्फा के लोग बहुत उदास थे। उन्हें इस बात का गम था कि वे लोग सूटकेस को लेकर के यहाँ से जा चुके हैं और अब वे लोग उस जंगी हथियार के साथ बहुत बुरा करने वाले हैं। इसके बाद हमें मैकेलिन को दिखाया जाता है जो एना से बहुत खुश था क्योंकि अब उसने जंगी हथियार को हासिल कर लिया था। लेकिन अभी भी टीम अल्फा हार नहीं मानती है, उन्हें बस एक मौके की तलाश थी और इन लोगों को वो मौका मिलता भी है। दरअसल टीम अल्फा एना के बारे में जानकारी हासिल कर लेती है। इन लोगों को मालूम चल जाता है कि देश के सबसे जाने माने साइंटिस्ट डेनियल के साथ एना की शादी हुई है और वो डेनियल के साथ इसलिए रह रही है ताकि वो उसके लैब में जा करके उन वीपन्स को एक्टिवेट कर सके, क्योंकि सिर्फ डेनियल के लैब में ही वो साधन है जिससे वो वीपन को एक्टिवेट किया जा सकता है। अब टीम अल्फा को मालूम था कि दुश्मन हथियार को लेकर के उसे एक्टिवेट करने के लिए डेनियल के लैब में जाएंगे, इसलिए टीम अल्फा पहले ही डेनियल के लैब के लिए रवाना हो जाती है। और ठीक ऐसा होता भी है, जैसे ही सुबह होता है तो एना अपनी टीम के साथ हथियार को लेकर के डेनियल के लैब में पहुंच जाती है उन हथियार को एक्टिवेट करने के लिए। स्टॉर्म आसानी से गार्ड को मार देता है और ये लोग डेनियल के लैब में चले जाते हैं, जहां एना डेनियल से कहती है कि तुम्हें इसे एक्टिवेट करना होगा वरना हम यहाँ के सभी साइंटिस्ट को जान से मार देंगे। अब डेनियल डर जाता है, वो लोगों की जान बचाने के लिए एना की बातों को मान लेता है और इसके बाद वो अपने मशीन के द्वारा उन वीपन को एक्टिवेट करने लगता है। एक के बाद एक सभी वीपन को वो एक्टिवेट कर देता है और इसके बाद स्टॉर्म डेनियल को भी जान से मार देता है। अब वीपन तो एक्टिवेट हो चुका था और अब ये लोग उसे इस्तेमाल करने के लिए जा रहे थे। लेकिन जैसे ये लोग यहाँ से बाहर अपनी कार की तरफ आते हैं तो यहाँ पर टीम अल्फा भी पहुंच जाती है, इसलिए एना फौरन अपने साथियों के साथ यहाँ से भागने लगती है, जिसके बाद टीम अल्फा के लोग उस हथियार को हासिल करने के लिए उनके पीछे पड़ जाते हैं। काफी भाग दौड़ करने के बाद एना की कार का एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन इनकी किस्मत अच्छी थी कि कार के अंदर जितने भी लोग थे वे सभी लोग सही सलामत थे। स्टॉर्म हथियार को लेकर के कार से बाहर आता है। सूटकेस को खोलने के बाद वो उनमें से एक मिसाइल को बाहर निकाल देता है। मिसाइल को वो खुद रखता है और उसका जो किल स्विच था वो उसे एना को दे देता है। मिसाइल के चल जाने के बाद एना ही उसे रोक सकती है क्योंकि उसके पास रिमोट है। अब इन्हें रोकने के लिए रिप कोड स्टॉर्म के पीछे जाता है और जो ड्यूक था वो एना के पास जाता है उस रिमोट को हासिल करने के लिए, लेकिन तब तक काफी देर हो जाती है। स्टॉर्म उस मिसाइल को चला देता है। वो मिसाइल को आईफिल टावर पर चलाता है, जिसकी वजह से उस पर बहुत सारे नैनोमाइट फैल जाते हैं। अब इसकी वजह से वो नैनोमाइट सब कुछ तबाह करने लगते हैं और चारों तरफ फैलने लगते हैं। एना भाग करके जाके अपने विमान में बैठ जाती है, लेकिन ड्यूक उसके पीछे पीछे आता है। वो जंप करके एना के पास जाता है और बटन को दबा देता है, जिसकी वजह से तबाही रुक जाती है। लेकिन अब ड्यूक उन लोगों की कैद में हो जाता है और अब ये लोग ड्यूक को अपने साथ मैकेलिन के पास लेकर जा रहे थे। वहां पहुंचने के बाद हम देखते हैं कि ये लोग बर्फीले वालों इलाकों में जाते हैं, क्योंकि इसी जगह पर मैकेलिन का सीक्रेट अड्डा है जिसके बारे में किसी को भी नहीं पता है। यहाँ पर अचानक से ड्यूक स्टॉर्म के हाथों से सूटकेस छीन करके भागने लगता है, लेकिन ज्यादा दूर तक भाग नहीं पाता है, वो पकड़ा जाता है और इतनी ही देर में उसका जो काम था उसने वो पूरा कर दिया था। दरअसल सूटकेस पर जो ट्रैकर लगा हुआ था उसे बस वो ऑन करना चाहता था और ड्यूक उस ट्रैकर को बड़े ही आसानी से ऑन कर देता है। और जैसे ही ट्रैकर को ऑन करता है तो उन लोगों की एडजस्ट लोकेशन टीम अल्फा के पास आ जाती है। इसके बाद टीम अल्फा तैयार होकर के उसी लोकेशन पर जाने लगती है ड्यूक को बचाने और हथियार को लाने के लिए। इधर मैकेलिन जैसे ही ड्यूक के पास आता है तो ड्यूक उसके ऊपर हमला कर देता है और कहता है कि तुम एक गद्दार हो। इसी बीच एना जो पल ड्यूक के साथ बिताई थी वो सब कुछ उसे याद आने लगता है। दरअसल उसकी याददाश्त को पूरी तरीके से मिटा दिया गया है। हम टीम अल्फा को देखते हैं जो अपनी टीम को लेकर के यहाँ पर पहुंच चुकी थी। इन लोगों को मैकेलिन का अड्डा दिखाई देता है जो बर्फ के चट्टान के नीचे था और बर्फ में से सुरंग भी बनाया गया था। इसके बाद मैकेलिन ड्यूक को लेकर के अपने डॉक्टर के पास आता है और उसे डॉक्टर के पास छोड़ देता है ताकि डॉक्टर उसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करके उसे मार सके। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टीम अल्फा अंदर आ चुकी है और वो दुश्मनों के ऊपर हमला कर देती है। इसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर रेक्स ड्यूक के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट करने वाला था। तभी ड्यूक कहता है कि मुझे आखिरी बार तुम्हारा चेहरा देखना है और जब रेक्स चेहरा दिखाता है तो वो कोई और नहीं बल्कि एना का भाई था। सबको लग रहा था कि वो जंग में मारा गया और इसी वजह से एना ड्यूक से गुस्सा हो गई थी, लेकिन वो मरा नहीं था बल्कि वो जिंदा था। दूसरी तरफ हम मैकेलिन को देखते हैं जो अपने रॉकेट को अलग अलग देशों पर लॉन्च कर देता है। टीम अल्फा भी बाहर से उस रॉकेट को लॉन्च होता हुआ देख रही थी। अब इनके पास साधन था, इसलिए टीम अल्फा का एक मेंबर एक रॉकेट को डैमेज कर देता है और सिर्फ अब बचे हुए थे दो रॉकेट। एना को भी मालूम चल जाता है कि टीम अल्फा अब यहाँ पर आ चुकी है। अब बाकी के रॉकेट लॉन्चर को रोकने के लिए रिपकोड खुद जा रहा था। वो रॉकेट को रोकने के लिए जाता है और बाकी के लोग नीचे जाते हैं ड्यूक और उस हथियार को बचाने के लिए। ड्यूक के ऊपर एक्सपेरिमेंट होने वाला था, लेकिन उससे पहले यहाँ पर एना आ जाती है और वो ड्यूक को बचा लेती है। दरअसल उसे मालूम चल जाता है कि ड्यूक उससे कितना ज्यादा प्यार करता था। यहाँ पर ड्यूक को मालूम चलता है कि एना के शरीर में नैनोमाइट डाला गया है और इसी वजह से रेक्स उसे कंट्रोल कर पा रहा था। ड्यूक कहता है कि तुम अपने सगी बहन के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, तो रेक्स कहता है कि मैंने अपने साइंस एक्सपेरिमेंट के लिए ये सब किया। तभी यहीं पर मैकेलिन आ जाता है और वो रेक्स के पूछता है कि आखिर एना अपने याददाश्त को वापस कैसे याद कर सकती है। दूसरा जो लॉन्चर था वो मॉस्को पर लॉन्च होने वाला था, लेकिन रॉकेट लॉन्च होने से पहले ही वो रॉकेट को डैमेज कर देता है और इस तरीके से मॉस्को शहर बच जाता है। इधर हमें दिखाया जाता है कि स्नेक आई और स्टॉर्म आपस में फाइट कर रहे थे और यहाँ पर स्नेक आई अपना बदला लेने के लिए स्टॉर्म को बहुत मारता है। स्टॉर्म बहुत ज्यादा जख्मी हालत में हो जाता है और आखिरी में स्नेक आई उसके शरीर में हथियार घुसा देता है, जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। अब इस तरीके से स्नेक आई अपना बदला पूरा कर लेता है। दूसरी तरफ हम ड्यूक को देखते हैं जो एना को लेकर के एक शिप में जाकर के बैठ जाता है और यहाँ पर हम रेक्स को भी देखते हैं जो एक शिप लेकर के यहाँ से भाग रहा था, लेकिन रेक्स ने बहुत बुरा काम किया था, उसने मुजरिमों का साथ दिया था, इसीलिए टॉम उसे पकड़ करके जेल में बंद करना चाहता था। इसके बाद हमें रिप कोड को दिखाया जाता है जो आखिरी लॉन्चर के पीछे पड़ा हुआ था और वो पेरिस में होने वाली थी, लेकिन रिप कोड हर हाल में उस रॉकेट को डैमेज कर देता है। रॉकेट तो डैमेज हो जाता है, लेकिन उसके अंदर जो नैनोमाइट था वो रिप कोड के जहाज पर आकर के गिर जाता है और अब धीरे धीरे नैनोमाइट उसके जहाज को खत्म कर रहे थे और इसीलिए रिप कोड अपने जहाज को वायुमंडल में लेकर के जाता है। उसके पास एक खास सूट था जिसकी मदद से वो रॉकेट से बाहर आ जाता है और जो सभी नैनोमाइट थे वो वायुमंडल में ही खत्म हो जाते हैं और इस तरीके से रिप कोड एक भी नैनोमाइट को पृथ्वी पर नहीं आने देता है। लेकिन दिक्कत की बात यह थी कि रिप कोड का कोई भी जवाब नहीं आ रहा था। सबको लगता है कि वो मर चुका है, लेकिन कुछ समय बाद उसका जवाब आता है और सभी लोग बहुत खुश हो जाते हैं और रिप कोड सही सलामत पृथ्वी पर वापस आ जाता है। दूसरी तरफ हमें ड्यूक को दिखाया जाता है जो रेक्स और मैकेलिन को पकड़ने के लिए उसके जहाज के पीछे पड़ा हुआ था। हथियारों की वजह से बर्फ के नीचे एक धमाका होता है जिसकी वजह से सारे बर्फ टूट जाते हैं और नीचे गिरने लगते हैं और इसी वजह से रेक्स और मैकेलिन यहाँ से भाग नहीं पाते हैं और ड्यूक जा करके अपनी टीम के साथ उन्हें बंदी बना करके एक जेल में बंद कर देता है। दोनों क्रिमिनल जेल के अंदर बंद हो चुके थे और ये लोग कभी भी बाहर नहीं आने वाले थे और इस तरीके से खतरा टल जाता है और सब कुछ पहले की तरह बिल्कुल ठीक हो जाता है। टीम अल्फा वापिस से अपने मिशन को जारी रखते हैं और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए आप लोगों को दिल से शुक्रिया।